कृषि कानूनों के खिलाफ दिल्ली बॉर्डर पर किसानों का आंदोलन जारी है। किसान कृषि कानूनों को वापस लेने की मांग पर अड़े 21 दिनों से दिल्ली की सीमाओं पर धरने पर बैठे हैं। Singhu Border पर किसानों के धरने में शामिल संत बाबा राम सिंह ने खुद को गोली मार ली है। उनकी मौत हो गई है। बाबा राम सिंह करनाल में गुरुद्वारा नानकसर में ग्रंथी थे। वे धरने पर शामिल होने के लिए करनाल से लगातार आते जाते रहते थे। चार पांच दिन पहले भी वे धरने में शामिल होने के लिए आए थे। प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार बुधवार को भी वे धरना स्थल पर पहुंचे और मंच के पीछे रोड की दूसरी ओर जाकर खुद को गोली मार ली। बताया जाता है कि गोली उन्होंने अपनी लाइसेंसी पिस्तौल से मारी है। वहां मौजूद उनके जानकारों ने तुरंत उन्हें लेकर जीटी रोड से होते हुए पानीपत के पार्क अस्पताल पहुंचे, जहां चिकित्सकों ने उनको मृत घोषित कर दिया। जानकार उनके शव को लेकर करनाल पहुंच गए, जहां पुलिस शव का पोस्टमार्टम कराने का प्रयास कर रही है। संत बाबा राम सिंह ने Suicide Note में लिखा कि उन्होंने किसानों का दुख देखा, वे अपना हक लेने के लिए सड़कों पर हैं। बहुत दिल दुखा है, सरकार न्याय नहीं दे रही, जुल्म है, जुल्म करना पाप है, जुल्म सहना भी पाप है। राम सिंह आगे लिखते हैं कि किसी ने किसानों के हक में और जुल्म के खिलाफ कुछ नहीं किया। कईयों ने सम्मान वापस किए। यह जुल्म के खिलाफ आवाज है और केरती किसानों के हक में आवाज है। गौरतलब है कि पिछले तीन दिनों में यह तीसरी मौत है, जबकि कुंडली बॉर्डर पर चौथे किसान की मौत हुई है। इससे पहले सोमवार और मंगलवार सुबह भी एक एक किसान की हृदयघात से मौत हो गई। कृषि कानूनों के विरोध में कुंडली बॉर्डर पर 27 नवंबर से किसान धरना दे रहे हैं। धरना स्थल पर किसानों की मौत को लेकर चिकित्सकों का कहना है कि बढ़ती ठंड के कारण बुजुर्ग किसान लगातार बीमार हो रहे हैं। वे ब्लड प्रेशर और हाइपरटेंशन के शिकार हो रहे हैं और हृदयघात से उनकी मौत हो रही है।